हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके लाई हूँ Holi special kanji vada. मस्त खट्टे और चटपटे एकदम कांजी बड़े, सॉफ्ट सॉफ्ट बड़े बनाएँगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है मूंग दाल, जो वन कप है। इसको हमने भिगोया है। दो से तीन घंटे तक हम इस दाल को भिगोएँगे। तीन घंटे बाद जब ये दाल अच्छे से भीग जाएगी, इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब हम एक जार लेंगे। जार में हम इस दाल को ट्रांसफ़र करेंगे और इसको हम एकदम ही महीन पीसेंगे। दरदरा नहीं पीसना है, हमें एकदम ही महीन पीसना है ताकि हमारे वड़े काफ़ी सॉफ्ट बने। अब इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक बाउल में। वो जो बाउल है वो हमें थोड़ा बड़े साइज़ का लेना है क्योंकि दाल को हमें फेंटना भी है। अगर हम फेंटेंगे नहीं तो हमारे जो वड़े हैं वो सॉफ्ट नहीं बनेंगे, इसलिए हमें इस दाल को बड़े बर्तन में ही ट्रांसफ़र करना है। अब हम इसमें डालेंगे हींग। मैंने वन फोर टी स्पून हींग डाली है, सॉल्ट डाला है वन टीस्पून और रेड चिली पाउडर डाला है इसमें वन फोर टीस्पून। अब इसको हम अच्छे से फेंटेंगे। हमें इसे हाथों से ही फेंटना है और एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। और आपकी दाल जब सात से आठ मिनट हम फेंट लेंगे, दाल जो आपकी एकदम फ्लफ़ी हो जाएगी और इसका कलर थोड़ा लाइट हो जाएगा। देखिए इस तरह से। अब हमें छोटे छोटे वड़े बनाने हैं। मैंने ऑलरेडी तेल को गर्म कर दिया है। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। हम छोटे छोटे वड़े बनाएँगे, आप चाहें तो थोड़े बड़े साइज़ के भी वड़े बना सकते हैं। एक एक करके इसमें हम वड़े डालेंगे। पहले आप तेल को अच्छे से गर्म कर लें, फिर जो मीडियम जो गैस का फ्लेम है वो हम थोड़ा मीडियम कर देंगे। एक एक करके अब इसमें सारे वड़े डालिए और छोटे छोटे वड़े बनाइए। देखने में भी अच्छे लगेंगे और सर्व करने में भी अच्छे लगेंगे। इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है। अगर आप हाई कर देंगे बाहर से अच्छे से पक जाएँगे, लेकिन ये अंदर कच्चे रह जाएँगे। इसको बराबर चलाते रहना है, हमें छोड़ना नहीं है। हर एक, हर कुछ सेकंड में इसको आप चलाते रहिए। इसको बनने में बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये जल्दी बन जाते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है, अच्छे से फ्राई करना है। ये एकदम बाहर से क्रिस्पी क्रिस्पी बनेंगे, अंदर से एक सॉफ्ट बनेंगे, अंदर से अच्छी सी जाली बनेगी। हमारे वड़े रेडी हो गए हैं। हम इन वड़ों को निकाल लेंगे टिश्यू पेपर के ऊपर ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। हो, ये स्पेशली होली के टाइम पे ही बनते हैं। और आपको अभी जो वड़े हैं, कांजी वड़े हैं, दही वड़े हैं, ये आपको होली के टाइम पे हर किसी के घर में मिलेंगे। तो सोचा क्यों नहीं मैं आपकी, आपसे इसकी रेसिपी शेयर की जाए। इस तरह से मेरे सारे वड़े रेडी हो गए हैं। अब हम इसका पानी बनाएँगे कांजी का। मैंने यहाँ पे एक बड़े बर्तन में पानी लिया है, एक लीटर जितना पानी है। इसको हम गर्म कर लेंगे। अच्छे से गर्म हो जाएगा, गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे।
अब हम बनाएँगे इसका कांजी मसाला। इस पानी को हम ठंडा होने देंगे और एक बनाते हैं मसाला। मैंने इसके लिए यहाँ पे लिया है ब्लैक मस्टर्ड और फिर मैंने इसमें लिया है वाइट सॉल्ट वन टेबल स्पून काला नमक लिया है हाफ़ टेबल स्पून हींग डाली है वन फोर टी स्पून फिर इसमें डाला red chilli powder one four teaspoon and इसमें डाला है कर्ड टू टेबल स्पून। ये नॉर्मल कर्ड है, बहुत ज़्यादा खट्टा और बहुत ज़्यादा फ्रेश नहीं है, आपके घर में आसानी से मिल जाएगा। ये कांजी का पेस्ट रेडी है। अब इस पेस्ट को हम जो पानी हमने गर्म किया था, ये अभी भी हल्का गर्म है, इसमें हम मिक्स कर देंगे। मिक्स करना है, इसको अच्छे से चला देंगे। अभी आपको थोड़ा इसका कलर फीका लग रहा होगा। जब ये पानी प्रॉपर रेडी हो जाएगा तो आपको इसका कलर एकदम ही चेंज हो जाएगा और कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने का इसमें मैंने ना हल्दी ऐड की है। पिंच ऑफ़ हल्दी डाली है, बहुत लाइट सी, वन फोर टी स्पून से थोड़ी सी कम। इसमें वन टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसका टेस्ट आएगा, बट जब बन जाता है तो इसका तेल का टेस्ट आपको कहीं भी पता नहीं चलेगा। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको हम साइड रख देंगे। अब कांजी में हमें एक स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए मैंने कोयला गैस पर गर्म किया है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए, हम हमारा गैस का, गैस बंद कर देंगे। एक छोटी सी स्टील की कटोरी ले सकते हैं, उसमें आप ये कोयला रखिए। रखने के बाद इसमें हम मैंने थोड़ी सी हींग डाली है। हम ज़रा सा इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद जिस बर्तन में आप इसको रखने वाले हैं, उसके ऊपर आप इसको इस तरह से उल्टा करके रख दीजिए। इस बर्तन में ऑलरेडी स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा एंड जब आप कांजी वड़े खाएँगे तो आपको टेस्ट एकदम डिफरेंट लगेगा। चार से पाँच मिनट हो गए हैं, अब इस बर्तन को हम निकाल देंगे। देखिए इस तरह से कैसे स्मोक इसमें भर गया है। अब ये जो बाउल है इसको हम हटा देते हैं। अब हमने जो पानी बनाया है कांजी का, वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। आप इस तरह से बना के देखिए, आपके कांजी वड़े एकदम ही अलग बनेंगे और टेस्ट में बहुत अच्छे बनेंगे। ये हमारा पानी रेडी है। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि पानी में अच्छे से स्मोकी फ्लेवर आ जाए। जो हमने वड़े बनाए थे वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसको कवर करके हम 20 से 24 घंटे के लिए रख देंगे। बस, अब मैं आपको बताती हूँ कि 24 घंटे बाद इसका टेक्सचर और कलर कितना अलग होता है। ये फर्मेंट होगा। अभी 24 घंटे इसका हम कलर देखिए, मैं आपको बताती हूँ। है ना, एकदम कलर चेंज हो गया है, कलर येलो हो गया है और जो हमारी कांजी, जो हमने वड़े बनाए थे वो साइज़ में डबल हो गए हैं। ये आपके Holispecial kanji vada रेडी हैं। आइए हम इसको ग्लास में सर्व करते हैं। आप अपने मेहमानों को बाउल में भी सर्व कीजिए, इस तरह से ग्लास में भी सर्व कीजिए। ये एकदम सॉफ्ट जूसी कांजी वड़े बने हैं। पानी इसका एकदम खट्टा खट्टा हींग फ्लेवर का बना है एंड ये देखने में जितने अच्छे हैं उतने ही खाने में अच्छे हैं। आपको मेरी कांजी वड़े की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना।